बहुत लोगों ने मुझसे एक सवाल बार बार पूछा कि सर fake sponsorship का जो मेल आता है उसको हम पहचाने कैसे, और ये एक ऐसा ट्रैप है इसमें छोटे यूट्यूबर भी फंस जाते हैं और बड़े-बड़े यूट्यूबर भी फंस जाते हैं। fake sponsorship का जो मेल आता है उसके ट्रैप में अगर आप एक बार फंस गए तो वो आपका चैनल ही हैक कर लेंगे। लेकिन आज का जब ये वीडियो आप कंप्लीट देख लेंगे तो आपके साथ ये कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप मेल को देखते ही बता देंगे कि ये fake sponsorship का मेल है या फिर ओरिजिनल Sponsorship है। तो वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा, बहुत बारीकी से समझाने की कोशिश करूंगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा क्योंकि यहां पे मैं वो चीजें आपको फ्री में सिखा रहा हूं जो लोग पेड कोर्स में आपको बेच रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त योगी योगेंद्र और आप देख रहे हैं creator guide. देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक सावधानी हमें पहले बरतनी है। सावधानी क्या है? fake sponsorship हो या फिर ओरिजिनल Sponsorship, वो आपको मेल करते हैं जो मेल आईडी आपने अपने चैनल के अबाउट में डाली होती है। तो चैनल के अबाउट में जो भी आप मेल आईडी डालें उस मेल आईडी को अलग रखें, यानी जिस मेल आईडी से आपने अपने चैनल को क्रिएट किया है वो मेल आईडी वहां पे नहीं डालनी है, दूसरी डालनी है। कि मान लीजिए कभी आपके साथ प्रॉब्लम हो भी जाए और कोई आपका मेल हैक भी कर ले तो भाई जिस मेल आईडी से आपने चैनल ही नहीं बनाया तो आपका चैनल तो कम से कम बचा रहेगा। कुछ लोग गलती क्या करते हैं, जिस मेल आईडी से चैनल क्रिएट करते हैं उसी को अबाउट में बिजनेस के लिए डाल देते हैं। फेक वाला बंदा जो होता है स्पॉन्सर वाला, वो मेल आईडी हैक करता है तो चैनल भी उसके हाथ चला जाता है। तो ये सावधानी आप बरतें, आपको एक अलग से बिजनेस ईमेल आईडी क्रिएट करके वहां पे लगा देनी है। अब यहाँ पे आपके पास मेल आना स्टार्ट हो जाएंगे, कैसे पहचाने ये सवाल आता है। पहला सावधानी, जब मेल को आप पढ़ रहे हैं तो उस वक्त आप देखें कि मेल में जो, देखो मेल में क्या होता है, एक तो जिसने मेल भेजा है उसका नाम होता है, फिर होता है उसका सब्जेक्ट, टाइटल, उसके बाद बॉडी होती है, इसमें काफी सारा जो है मैटर लिखा होता है। कुछ लोगों के ऐसे मेल आएंगे आपको कि टाइटल वाला जो ऑप्शन है, सब्जेक्ट वाला जो ऑप्शन है, उसके अंदर ही पूरी रामायण लिख देगा वो बंदा। मतलब उस बंदे को मेल करना ही नहीं आता, वो प्रोफेशनल नहीं है, यानी ये मेल फेक है, इस पर हमें बिल्कुल ध्यान नहीं देना है, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरे तरीके की बात, बहुत सारे fake sponsorship वाले बहुत ज्यादा स्मार्ट हो गए हैं, वो आपको मेल भेजेंगे बिल्कुल हूबहू जैसे ब्रांड ने भेजा है। इवन जो उनकी मेल आईडी होगी ना वो भी ब्रांड से मिलती जुलती होगी। तो अब आपको इसमें थोड़ी सी सावधानी बरतनी है। देखिए कोई भी मेल आईडी है, मान लीजिए एक कंपनी है वंडरशेयर डॉट कॉम जिसके फिल्मोरा वगैरह जो है सॉफ्टवेयर आते हैं। अब मान लीजिए जो ओरिजिनल वंडरशेयर वाला बंदा है वो आपको अगर मेल भेजेगा तो मान लीजिए उसका बंदे का नाम मैक है सपोज, तो आपको भेजेगा Mac at the rate Wondershare dot com, इस मेल आईडी से आपको मेल आएगा। लेकिन जो फर्जी वाला है वो आपको पता है कैसे भेजेगा, वो आपको कुछ भी भेज देगा Mac at the rate Wondershare dot C O, dot I O, dot com नहीं भेजेगा, या फिर वंडर शेयर की स्पेलिंग में ही मिस्टेक कर देगा। तो आप क्या करें, जब भी कोई मेल आए आप स्पेलिंग को ध्यान से चेक करें और उसको कॉपी करके गूगल में भी देख लें कि यार सच में ये ब्रांड की क-, स्पेलिंग सही है या फिर गलत है, क्योंकि कई बार लोग ऐसे मिसलीड करते हैं और fake sponsorship देते हैं। अब बात करते हैं तीसरी, बहुत सारे आपको मेल आएंगे, उस मेल में देखिए आप स्क्रीन पे देखिए ऐसे डॉट सी जेड लिखा होगा। इस तरह के मेल 100% fake sponsorship के मेल होते हैं, इनके चक्कर में आपको बिल्कुल भी नहीं पड़ना है। और मैं आगे बताता हूं और सावधानी क्या बरतनी है। जब आपको कोई मेल आए और सामने वाला पहले से ही कहे कि मैं आपको इतने डॉलर ऑफर कर रहा हूं, या डॉलर में ही कहते हैं वो, मैं आपको इतने डॉलर दे दूंगा, हमारा ये वीडियो बना दो। अगर सामने वाला पहले से ही आपको डॉलर या पैसा आपको बता दे, मतलब ये फेक है। कंपनी जो भी ब्रांड आपको ओरिजिनल Sponsorship भेजता है वो कभी भी आपको पैसा नहीं बताता, वो आपको सिर्फ अपने प्रोडक्ट के बारे में बताता है और बताता है कि ये एक बार्टर कोलैबोरेशन है या पेड। अगर बार्टर है मतलब जो प्रोडक्ट वो भेजेगा वो प्रोडक्ट प्रोडक्ट आपको मिलेगा, पैसा नहीं देगा। और अगर वो पेड कोलैबोरेशन करेगा तो वो आपसे ही आपकी कोटेशन पहले लेगा, शुरुआत में वो खुद पैसे की बात नहीं करेगा। तो इस चीज को भी आप ध्यान में रखें। कुछ ऐसे लोग फंसते हैं कि इंस्टाग्राम पे, इंस्टाग्राम पे उनको डीएम आता है, वहां से फिर वो मेल आईडी लेते हैं या फिर व्हाट्सअप आईडी ले लेते हैं। नया तरीका निकाला है कि इंस्टाग्राम पे किसी ने आपको डीएम किया कि हम आपको Sponsorship दे देंगे, ये दे देंगे, वो दे देंगे, हम एक एजेंसी है, फिर आपसे आपका व्हाट्सअप नंबर ले लेंगे और व्हाट्सअप पे आपको कोई लिंक भेज देंगे और उस पर क्लिक करवाएंगे कि इस सॉफ्टवेयर को आप डाउनलोड कर लो और डाउनलोड करने के बाद आपको उसका रिव्यू करना है। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, जिस सॉफ्टवेयर के बारे में आप नहीं जानते हैं उसका कोई भी लिंक आपको चाहे कोई मेल पर भेजे, चाहे कोई इंस्टाग्राम पे भेजे, चाहे व्हाट्सएप पे भेजे, उस पर क्लिक नहीं करना है। जिसकी वो बात कर रहा है उस सॉफ्टवेयर को आप पहले गूगल में सर्च करें कि ऐसा कोई एग्जिस्ट भी करता है या नहीं। ये वो चीजें हैं जिनसे आप पूरी तरह से सचेत रहेंगे। एक चीज और ध्यान रखना कि अगर मान लीजिए बहुत सारी ऐसी एजेंसी होती है जो जीमेल आईडी से भी आपको मेल करती है, जैसे मान लो आपको आ जाएगा Anuradha at the rate Gmail dot com, ठीक है, अब इससे आपको मेल आ जाएगा, आपको लगेगा यार तो फेक है, कोई ब्रांड का नाम नहीं है, लेकिन वो ओरिजिनल भी हो सकता है, क्योंकि वो हो सकता है एक एजेंसी हो और सच में वो ओरिजिनल Sponsorship आपके लिए लेकर आई हो या आया हो। तो उसको कैसे चेक करेंगे, सीधा सा तरीका है कि अगर कोई भी ऐसी एजेंसी होती है, तो ज्यादातर इंडिया की एजेंसी होती है, वहां पे नीचे वो अपना नंबर भी देते हैं, तो वो इंडियंस नंबर होंगे, बाहर के नहीं होंगे। अगर आपको बाहर के ऊटपटांग नंबर नजर आए मेल में लिखे हुए कॉन्टैक्ट नंबर, तो समझ जाइए ये मेल फेक हो सकता है। और अगर इंडियन नंबर नजर आए तो समझ जाना इंडिया में ऐसी कोई हैकिंग का अभी तक केस मुझे नजर नहीं आया। जितने भी मेल आते हैं बाहर से आते हैं और वो लोग आपके चैनल को हैक कर लेते हैं। कैसे करते हैं वो लोग? ज्यादातर क्या करते हैं, आपको कोई लिंक प्रोवाइड कराते हैं कि ये सॉफ्टवेयर है, इसको डाउनलोड करो, इसके बाद इसका रिव्यू करो, ये करो वो करो, और हम क्या उस पर क्लिक करते हैं और जैसे ही क्लिक करते हैं हमारी जो डिवाइस होती है जिसमें हमने चैनल रन किया हुआ है उसमें जो उनकी स्क्रिप्ट है वो रन हो जाती है और हमारा सारा डेटा वो हैक कर लेते हैं और चैनल भी हैक कर लेते हैं। तो ये सारी आपको सावधानी बरतनी है। एक चीज और मैं लास्ट में आपको बता देता हूं, अगर मान लीजिए इसके बाद की बात करते हैं, अगर मान लीजिए फिर भी ये सारे तरीके अपनाएंगे तो आप fake sponsor को पहचान लेंगे, लेकिन फिर भी खुदा ना खास्ता आपके साथ गलत हो जाए और आपका चैनल हैक हो जाए, अगर हैक हो जाए तो हैक होने के बाद आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है, क्योंकि अगर आप घबरा गए तो प्रॉब्लम हो जाएगी। आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है। अगर आपको चैट ऑप्शन वगैरह कुछ भी नहीं है आपके पास तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप ट्विटर को ट्वीट कर सकते हैं। ट्विटर को आप ट्वीट कर सकते हैं कि मेरा चैनल हैक हो गया है और ये मेरे चैनल का यूआरएल है। तो ट्विटर की पे जो ट्वीट की टीम है वो बहुत जल्दी रिस्पॉन्स करती है और चैनल कुछ दिन बाद वापस आ जाता है। लेकिन दिक्कत ये हो जाती है कि जब चैनल वापस आता है तो उस पर कई बार ऐसा देखा गया है कि रीच कम देखने को मिलती है। पहले चैनल अच्छा चल रहा था, हैक होने के बाद वापस आता तो रीच कम देखने को मिलती है। दूसरी बात, अगर मान लीजिए सामने वाले ने चैनल को हैक किया, उसके बाद गलत एक्टिविटी करी, तो कम्युनिटी गाइडलाइन मल्टीपल आएगी उस पर स्ट्राइक और वो डिलीट भी हो जाएगा। तो अगर आप सही हो तो डिलीट होने के बाद भी यूट्यूब आपके चैनल को वापस कर देगा। बस एक ही प्रॉब्लम आएगी जो ज्यादातर मेजोरिटी में देखी गई है कि जिनके चैनल वापस आए उनकी जो रीच है वो कम हो गई है। ट्विटर पे कैसे यूट्यूब की टीम को हम ट्वीट करते हैं, इसका वीडियो मैं ऑलरेडी अपने दूसरे चैनल पे बना चुका हूं, आई बटन में दे दूंगा, जाकर देख लीजिएगा। ये वीडियो अगर आपको समझ में आया हो, अच्छा लगा हो, इंफॉर्मेटिव लगा हो, अवेयर हुए हो आप, तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ऐसा कंटेंट आपको मिलते रहेंगे। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।